सब्सक्राइब किजिए TechMindbird चैनल को और सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए किलिक किजिए इस बेल बटन पर क्या आप अपने फेस्बुक एकाउंट का लोगिन पासवर्ड भूल गए हैं और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल TechMindbird अपने कंप्यूटर या मोबाइल पर किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेंगे और इसमें फेस्बुक की ओफिसेल वेपसाइड www.facebook.com डालकर एंटर कर देंगे यह देखी फेस्बुक का पेज ओपन हो गया है यहां फेस्बुक आईडी और पासवर्ड डालकर लोगिन करते हैं लेकिन हम फेस्बुक का लोगिन पासवर्ड भूल गए हैं ऐसे में हमें क्या करना है आप ध्यान देंगे तो पासवर्ड के नीचे फॉर्गोटन एकाउंट का ओप्सन दिया है इसके उपर किलिक करेंगे अब यहां हमसे कहा जा रहा है कि आप एमेल आईडी और फॉन नमबर डालकर अपना एकाउंट सर्च किजिए अगर आपने अपने फेस्बुक एकाउंट को इमेल आईडी से कनेक्ट कर रहा है तो यहां इमेल आईडी डालकर सर्च कर सकते हैं और फॉन नमबर से भी सर्च कर सकते हैं चलिए मैं अपनी इमेल आईडी डाल देता हूं मैंने email id डाल दिये अब search के बटन पर click कर देते हैं यह देखे यहां हमारा account आ गया है यहां पर देखे तीन option दिये हैं हम तीन तरह से facebook password reset कर सकते हैं यहां सबसे पहला option है कि आप अपने google account को use करके password reset कर सकते हैं यानि अपने google account में login करके password reset कर सकते हैं अगर आप दूसरे option को select करके continue के बटन पर click करते हैं तो आपके email id पर एक code भेज़ा जाएगा उस code की साहता से password reset कर सकते हैं और अगर आप तीसरे option को select करके continue के बटन पर click करते हैं तो यहां नीचे दिये गए mobile number पर SMS के द्वारा 6 digit का code भेज़ा जाएगा उस code को डाल कर password reset कर सकते हैं चलिए हम तीसरे option को select करके continue के बटन पर click कर देते हैं यह देखिए facebook हमसे 6 digit का code मांग रहा है जो हमारे mobile number पर भेज़ा गया है चलिए message check कर लेते हैं यह देखिए mobile पर code आ गया है चलिए अब इसे इस box में डाल देते हैं और continue के बटन पर click कर देते हैं यह देखिए अब हमें नया password बनाने के लिए कहा जा रहा है चलिए password रख लेते हैं strong password बनाने के लिए alphabet और number दोनों का combination करके डालें जिससे आपका password strong बने चलिए continue के बटन पर click कर देते हैं अब यहाँ पर दो option दी है log out of other devices और stay logged in अगर आप पहलो option पर click करके continue के बटन पर click करते हैं तो आपने जितनी भी devices पर facebook ID को login कर रखा है उन सभी से log out हो जाएंगे और अगर आप दूसरे option को select करके continue के बटन पर click करते हैं तो आपने जिन जिन डिवाइसेस पर facebook ID लोगिन कर रखी है उन पर ID लोगिन ही रहेगी चलिए पहले option को select करके continue के बटन पर click कर देते हैं यहाँ security message दिया है चलिए हम get started पर click कर देते हैं अब continue के बटन पर click कर देंगे अब यहाँ फिर से नया password मांग रहा है जो नया password हमने बनाया है यहाँ उसी को डाल देंगे यहाँ फिर से यही password डाल देंगे और continue के बटन पर click कर देंगे यहाँ पूछ रहा है कि आप इन post को delete करना चाते हैं फिलाल मैं इसे skip कर देता हूं इसे भी skip कर देते हैं यहाँ से भी tick हटा कर skip कर देंगे यह देखिए सब कुछ complete हो गया है अब go to news feed पर click कर देते हैं यह देखिए अब हम अपने account में logged in हो गये हैं और हमारा password चेंज हो गया है तो अब आप Facebook ID का password reset करना सीख गये हैं दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो like करिए share करिए और अभी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए और साथ में bell बटन पर जरूर क्लिक करिएगा जिससे हमारी आने वाली हर निव वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल सके थैंक्स पर वचिंग इस वीडियो